चले, अलो फ्रेंड्स, वल्कम बैक टू किलियर कंसिप्ट क्लासेश, दोस्तों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, इससे पहले मैंने दो वीडियो अप्लोड कर दिया एलेक्रिक सिटी का, जिसमें मैंने क्या पढ़ा दिया दिखे, पहले वाली वीडियो में हमने बता दिया है basic concept of electricity, जिसमें हमने बताएं कि electricity है क्या, charge क्या है, वो charge कितने तरीके का होता है, electric field क्या होती है, electric field lines क्या होती है, यह सब पढ़ चुके है, दूसरी वीडियो मैंने बताया है आपको, कि electric potential क्या और potential difference क्या है, और आज के class में हम लोग पढ़ेंगे, कि electric potential से related कुछ और बाते स इसमें पढ़े थे यह, कि the amount of work done in moving a unit positive test charge from one point to another point inside the electric field, क्या पढ़े थे, यह potential difference पढ़े थे, तो potential difference actually क्या है, कि कितना work हमने किया, कितने charge को move कराने में, अगर हमने इतना work किया, इतने charge को move कराने में, तो अगर उन दोनों का ratio निकालने, तो यह potential difference हमें मिल जा रहा था, potential difference का मतलब क्या, कि जैसे मालीजी कि यह कोई positive charge है, यहाँ पे, तो इसका अपना electric field region होगा, कि यह electric field है, जितना दूरी में यह, अपना effect पहुंचा रहा है, तो electric field का मतलब क्या हुआ हमारे पास यहाँ पे, कि यह जगा जितना दूरी में अपना effect डाल रहा है, उसको electric field कहा जाता है, और potential का मतलब क्या हुआ, या potential difference का मतलब क्या हुआ, कि इस point पे चार्ज particle को रखा, और उसको वहाँ से move करा के, इस point पे लिए आया, एसे move करा के, भी point पिलाया, तो अगर एसे move करा के, भी point पिलाया, तो उस condition में हमें कितना extra work करना पड़ा, उतने work को हम लोग क्या कह देते है, potential difference, अब उतने work को क्यों कहते हैं, क्योंकि उस समय पर हमने जो charge लिया था, वो unit positive test चार्ज लिया था, इसलिए हमने वहाँ पे simply potential को work कह दिया था, हमने simply वहाँ क्या कह दिया था, potential is equal to work कह दिया था, पर अगर हम कह रहें कि माली जा हम unit positive test चार्ज ना ले, तब क्या करेंगे, तो आपने जितना charge लिया, उतने charge से आप divide कर दिचे, उस condition में ये work done और जो charge कर issue आएगा, उसी को हम क्या कह देंगे, potential difference कह दें तो उसके ऊपर कितना force लगेगा, कि ये यहाँ से move करके infinite को चला जाए, और जब यहाँ से इसके ऊपर repulsion Force लगेगा, देखो बया यह positive charge है, और यहाँ पे एक दूसरा positive charge रखे, तो positive passenger में क्या होगा, repulsion, repulsion के वैसे भागेगा electro, यह positive charge भागेगा, जैसे ये positive charge भागेगा, तो किसके द्वारा भागा है, इसके force of repulsion के वज़े से, अगर इसके force of repulsion के वज़े से भागा, तो इसका मतलब इसने इसके उपर कुछ work किया, अब इसने इसके उपर कितना work किया, अगर यह निकाल ले, तो इसका potential पता चल जाएगा, potential एक तरीके की energy हम समझ सकते हैं, तो इसने इसके उपर कितना potential लगाया, यह चीज निकल जाएगी, अब यहाँ से question आप से पुछा जाता है, कैसे question पुछा जाता है, कहा जाता है, कि suppose करिए, कि यह कोई conductor है, अगर इस conductor में, 100 electron इधर से इधर flow कर रहे हैं, और 100 electron हमने flow कराया, तो हमें suppose करिए, कि हमें, कुछ potential difference हमने लगाया, इसके किनारे, माल लिजी हमने यहाँ पर एक potential difference लगा दिया, 6 volt, तो पुछा जाता है, कि बताए, कि बताए, कितना work done हुआ, यह बताए, कि जब number of electron आपको पता चल गया, कि electron की संख्या कितनी हमारे पास, तो number of electron हमारे पास है 100, और एक electron पर charge कितना होता है, एक electron पर charge होता है, 1.6 into 10 to the power minus 19 अब यह समाम आपको क्यों बता रहे हैं, क्योंकि हमको चाहिए B, sorry, हमको चाहिए W, और W निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, अगर Q को इदर बेसके multiply कर दें, तो B into Q equal to क्या हो जाएगा, work done आजाएगा, तो अगर work done निकालना है, तो हमें ही चाहिए total charge, और मैं बता दू कि total charge कैसे निकाला जाता है, तो total charge निकालने का formula होता है, Q equal to यान into E, क्यों total charge निकालने का formula यान into E होता है, क्योंकि देखिए, एक electron जो होता है, उसके उपर charge पाया जाता है, अगर इतना charge, मतलब एक electron flow कर रहा है, तो इसका मतलब इतना charge flow किया, और अगर हम क्या दें कि दो इलेक्ट्रोन फ्लो किया, इसका मतलब इसके दो गुना चार्ज फ्लो किया, हम कहा रहे कि अगर तीन इलेक्ट्रोन फ्लो किया, इसका मतलब इसके तीन गुना चार्ज फ्लो किया, तो इसलिए अगर मालते हैं कि यह नमबर आफ इलेक्ट्रोन फ्लो कर रहा है, तो को बता रहे है कि number of electron कितने hundred और कितने electron एक electron पर कितना charge होता है इतना तो अगर हम क्या कर दें क्यूं निकालने तो हमारा सारा काम बन जाएगा क्योंकि अगर W निकालना है तो हमको चाहिए भी और हमको चाहिए Q, तो हम Q निकालने के लिए ऐसा कर रहे हैं, कि देख रहे हैं कि कितना चार्ज दिया गया, कितना इलेक्टरॉन दिया गया, 100 इलेक्टरॉन दिया गया था, एक इलेक्टरॉन पर कितना चार जाएगा तो देखे 100 का मतलब कितना हुआ 10 का पावर 2 1.6 इंटू 10 के पावर माइनस 19 कुलंग अब आप इंडिसेस में पड़े होगे कि अगर एक का पावर यम देदे और एक का पावर यन देदे जैसे देखे यह बेस सेम होता है तो पावर को एड़ किया जाता है वैसे ही यहां 10 के पावर प्लस 2 है और यहां 10 के पावर माइनस 19 है तो इसमें प्लस 2 झूड़ जाये यह जाये यह हट जाये गहां से तो इस कंडिसें में जब जोड़ें गे तो क्यों क्यूनरद कितना आ जाएगा हमारे पास है यह आ जाएगा 100 को घ्रक टो में 10 kवार plus 2 अगर इसको 10 kवार plus 2 लिए तो यह बता गये कि-10 kवार प्लस 2 और 10 kवार minus 90 यह बता दोनों जोड़ेंगे तो कितना सवेंटीन इसका मतलब कि इतना koolm ka charge जो है वो flow किया है इतना k Esta निकालने के लिए हमको चाहिए था पोटेंशल डिफरेंस वह हमें पता था और हमें वर्गडन निकालने के लिए चाहिए चार्ज और चार्ज हमने निकाल लिया अब दोनों को रखके मल्टिप्लाई कर दें तो टोटल वर्गडन यहां से निकल जाएगा तो देखें टोटल equal to हमारे पास आगया q into b और w equal to q की value आई है इतना 1.6 into 10 to the power minus 17 into b की value आई है 6 इसको 6 से multiply कर दे रहे हैं अब दिखिए 6 से multiply करेंगे तो इस number से multiply होगा जब 10 का power कुछ रहेगा तो इससे multiply होगा और 6 रहेगा तो number है तो इससे multiply होगा तो multiply कर दें 16 के छान में है ना 9.6 into 10 to the power minus 17 joule कितना work हुआ इतना joule work हो गया है तो इस तरह से हम लोग इसका utilization कर सकते हैं कि b equal to w by q क्या है अगर इन तीनों में से कोई दो चीज दे दे तो तीसरा चीज हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं जैसे माँ लीजे को एसी work done दे दे ता और charge दे दा तो आप potential difference दे जैसे कि अभी हमें किया कि हमें potential difference दिया था तो हमने वर्क निकाल लिया, वैसे ही हम क्या कर सकते हैं, अगर मा लिजे एक और question ऐसा ही देता हूँ, और उसमें बताता हूँ कैसे निकाले हैं, देखें, देखें वच्छे, क्या करना है, मैंने कहा, कि suppose करी एक question हमने दिया, जिस question में लिखा, कि calculate, calculate, the potential difference applied across the, across the end of a conductor, conductor, through which, through which, through which, through which, माले हमने कहा दिया, 20 electron flows, 20 electron flows, when, when, 10 joule of work is done, when 10 joule of, of work is done, तो अब इसमें बताईए, कि आपको क्या क्या दिया है, तो आपको दिया है, आपसे पूछ रहा है, potential difference, और दिया क्या है, पास number of electron, और क्या दिया है, work दिया है, तो जो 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 चीज़ दिया है, उसको आप लिखे, देखे, solution में सबसे बेहतर तरीका क्या होता है, क्या आप उसको लिख लेंगे, तो पता चल जाएगा, क्या दिया है, क्या ने दिया, और जब चार्ज पता चल जाएगा, तो भी equal to wyq कर देंगे, और भी क्या है, potential difference, और वही पुछाय निकल जाएगा, तो इसके लिए मुझे q चाहिए, तो q निकाल लेता हूँ, देखे, number of electron कितने हमारे पास है, 20, और एक electron पे charge कितना होता है, 1.6 into 10 to the power minus 19, अब इसको कैसे solve करेंगे, तो देखे, 20 से 16 को multiply कर देखे, कितना हो जाएगा, 320 गुड़े 10 के power minus 19, अब यह हम लोग करेंगे solve, तो कितना आ जाएगा, एक decimal के, एक digit के बाद decimal यहाँ लगा देंगे, यहाँ जाएगा, 32 into 10 to the power minus 19, कुलम चार्ज आएगा, अगर इतना कुलम चार्ज आएगा, तो अब आपको क्या करना है, जब चार्ज मिले गया, तो अब यहाँ फर्मुले पर रख दीजिए, आपका फर्मुला क्या है, अब आपको चार्ज पता चल गया, वर्क पता चल गया, रख दीजिए, भी निकल जाएगा, तो यह हो जाएगा, 10 Joule upon Q के जगब क्या रख दीजिए, 32 into 10 to the power minus 19, लग दीजिए, अब इसको solve करने का क्या तरीका है, तो क्या करिए, 10 to the power minus 19 को उपर भेचेंगे, फिर से indices की बात करते हैं, दीखें, indices में आप पढ़े होंगे, कि 1 upon अगर यह का पावर यम दिया है, तो यह उपर जाएगा, तो माइनस हो जाएगा, और अगर यह माइनस दिया रहेगा, तो उपर जाएगा, तो प्लस हो जाएगा, एक पावर प्लस यह हो जाता है, वैसे जब डिवाइड कर देंगे, तो हमारे पास रिजल्ट उसका आजाएगा, कि कितना potential difference वहाँ पर लगागा, तो इस तरह से आसानिस हम इसको calculate कर सकते हैं, और आसान है, इस पर बेश जितने question आएगे, वह असान होते हैं, एक question थ्रहाँ सा difficult आपके लिए क्या हो सकता है, वो क्या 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 क 30V क्या दे दिया एक तो हमसे पूछ रहा है कि बताएं कि कितना work done होगा यह पूछ रहा है हमसे और क्या क्या दिया है कितना electron flow कर रहा है किस point से किस point को move कराना यह दह दिया है तो मुझे एक बात बताएं यह potential difference का मतलब क्या होता है कि अगर ये कोई दो पॉइंट है एक पॉइंट ये है ये माल लेते एक पॉइंट भी है तो अगर इस पॉइंट को हम क्या दे कि 20 वोल्ट है और इस पॉइंट को क्या दे हम 30 वोल्ट है तो इन दोनों का जो डिफरेंस करेंगे उसी को तो potential difference कहेंगे अब potential का difference कैसे निकालेंगे तो हम कह रहे हैं कि 30 में से 20 वोल्ट को माइनस कर देंगे तो potential का difference हमारे पास निकल क्या आजाएगा 30 वोल्ट माइनस 20 वोल्ट अब potential का difference कितना आगया 10 वोल्ट 10 वोल्ट आगया मतलब हमको भी पता चल गया ये वाला इसमें ये भी पता चल गया अब मैं क्या निकालना है work done work done निकालने के लिए 2 ची चाहिए एक potential पता होना चाहिए और आपको क्या पता होना चाहिए मेर भाई आपको पता होना चाहिए कि Q की value क्या है तो हमने कहा कि कितना electron flow करें इतने अब यहां से आपने क्या कर दिया number of electron 50 है और एक चार्ज पर एक electron पर कितना चार्ज होता है 1.6 into 10 to the power minus 19 पूलम होता है जब आप इसको multiply करोगे तो कितना हो जाएगा हमारे पास 16 अब एक digit के बाद decimal है तो यहां लगा लिए हमारे पास यह हो जाएगा 80 into 10 के power minus 19 कूलम जब चार्ज आगे हमारे पास और हमें B पता चल गया तो हम लगा लेंगे कह देंगे we know that we know that B is equal to W by Q which implies that W is equal to B into Q Q को इसके multiply कर दिजे W की value आजएगा तो W की value जो है इस तरह हम नों निकाल सकते है क्या क्या चाहिए हमको B चाहिए दो B की value कितना आया था मेरे बाई यहां था 10 V potential का difference कर दिजे 10 V into Q की value कितना है आई था हमारे पास इतना 80 into 10 के power minus 90 अब दोनों को multiply कर देंगे सब को तो कितना हो जाएगा 800 into 10 के power minus 90 अब मुझे बताएगे कि 800 का मतलब कितना होगा कि 8 into यह 2 0 क्या करेंगे आद 2 प्लस कर देंगे 2 0 आटेगा तो into 10 के power minus 19 plus 2 हो जाएगा यह 2 0 क्या करेगा यहां add हो जाएगा क्योंकि 19 है तो 2 0 add होगा कितना हो जाएगा 8 into 10 के power minus 17 Joule जो बर कुआ इतना होगा तो अगर बहुत hard पूछा जाएगा तो यह पूछा जाएगा कि आपको दो अलग अलग location का potential देगा आप पूछेगा कि बताएगे कितना work done होगा अगर हम क्या करें A point से B point को 50 electron, 100 electron या 1000 electron flow कराएगा तो आप इस तरह से करेके निकाल सकते हो कि सबसे पहले जैसे 2 point का potential दे आप तुरंत बड़े potential में से छोटे potential को minus कर दीजे आपको potential difference पता चल जाएगा और जैसे potential difference पता चल गया अब आपको भी पता चल गया Q आप निकालने का formula समझी गया हो Q equal to कितना electron flow किये थे उतना into charge on one electron से multiply कर दीजे आपको Q पता चल गया अब यह देखे Q को इदर multiply कर देखे तो W equal to क्या बन जाएगा V into Q रख दीजे आपको work done तो यह जो हमारे पास है यह है potential difference कैसे निकालते हैं लोग यह potential difference पर based question कैसे पुछा जा सकता है तो potential difference पर based question ऐसे पुछा जाता है है ना और question चाहिए तो आप comment करिएगा मैं आपको और सारा question जो है इस पर करा दूँगा ठीक है ना जिससे कि और practice हो जाएगा तो आप कहीं भी इसे चूकूगे नहीं ठीक है ना फिलाल मैं आगे बढ़ता हूँ next part में कि इसके बाद क्या पढ़ना है अच्छा वीडियो ज्यादा लंबा ना हो जाए इसलिए मैं इसको दो पार्ट में बना देता हूँ इस पार्ट में बस इतना ही देखेंगे अगर आपको और ज्यादा question चाहिए तो आप comment करिए मैं और ज्यादा question इसके आपको दूँगा बताऊंगा भी कैसे solve किया जाता है है ना अब हम लोग next video हमारे पास आएगे और next video में हम लोग क्या पढ़ेंगे next video में पढ़ने वाले हैं कि current क्या होता है electric current क्या होता है उसमें हम लोग पढ़ेंगे electric current क्या है यानि i is equal to q by t क्यो लिखते हैं यह उसमें जानेंगे लोग उसके पासे उसके थ्वास आगे बढ़ेंगे तो हम लोग इसमें यह देखेंगे कि यह जो current आ रहा है i is equal to q by t या किस वज़ा से आ रहा है इसके पीछे का reason क्या है और क्यों current जो develop हो रहा है वो flow of electron को कहा जाता है यह सारी चीज उसमें हम लोग देखेंगे तो यह next video में